Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको आस माता की पूजन विधि और व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। आस माता का व्रत फाल्गुन शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से अष्टमी तक किया जाता है। इस व्रत में आस माई का पूजन करते हैं। व्रत को करने से सभी इच्छाएं पूरी होती है, मनोकामनाएं पूरी होती है, घर में हमेशा प्रसन्नता रहती है, अन्न धन के भंडार भरे रहते हैं। इस व्रत को करने वाली महिलाएं गोटियों वाला मंगलसूत्र पहनकर आस माता को भोग लगाती है। इस व्रत में नमक का इस्तेमाल नहीं किया जाता, इसमें केवल मीठा ही भोजन किया जाता है। यदि किसी के लड़के का जन्म हुआ है तो लड़के का विवाह हुआ है तो उसे भी आस माता का व्रत और पूजन करना चाहिए और साथ में उद्यापन भी करना चाहिए। उद्यापन में सात जगह चार चार पूड़ी और हलवा रखकर सासू जी को बायना निकाल कर देते हैं और इस तरह से उसका उद्यापन किया जाता है। पूजन की सामग्री में पान का पत्ता, लाल चंदन, लकड़ी का पाटा, चार कोड़ी, आसमाई की तस्वीर, कलश, रोली, चावल, धूप, दीप, घी, गेहूं की बालियां, नैवेद्य में हलवा पूड़ी और सूखा आटा और गेहूं भी रखे जाते हैं। आसमाई का पूजन विधि इस प्रकार है। सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद साफ कपड़े पहनने चाहिए। पूजा वाले स्थान को साफ रखना चाहिए। वहां पे लकड़ी का एक पाटा या चौकी रखें, उसके ऊपर चंदन की चार पुतली बनाएं, उस पर चार कोड़ियां रखें, सूखे आटे से अल्पना बनाएं, अल्पना के ऊपर पानी का साफ कलश भरकर रखें, कलश पर रोली से स्वास्तिक बनाएं, आसमाई की तस्वीर रखें, चंदन, चावल, धूप, दीप, नैवेद्य से कलश की पूजा करें और आसमाई की पूजा करें। आसमाई को अक्षत, चंदन, धूप, दीप अर्पित करें, हलवा और पूड़ी का भोग लगाएं, कोड़ियों की पूजा करें, हाथ में गेहूं के सात दाने लेकर कहानी सुने। कहानी सुनने के बाद आसमाई को जल अर्पित करें। कथा के बाद चढ़ाए हुए भोग को अन्य महिलाओं को प्रसाद के रूप में बांट देवें। थाली में हलवा, पूड़ी और रुपया रखकर सास को पांव छूकर बायना दें। यदि सासू नहीं है तो आप अपने उम्र से किसी बड़ी जेठानी या ननद को भी ये दे सकते हैं। आसमाई की प्रसन्नता से जीवन की हर आशा पूरी होती है। अगर वो अप्रसन्न हो जाए तो जीवन में कभी भी खुशियां नहीं आती है। इस व्रत को जो भी करता है उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। तो कथा इस प्रकार है।
एक बार एक आसलिया था, वह जुआ खेला करता था। वह हारे या जीते आस माता के नाम से ब्रह्म भोज किया करता था, ब्राह्मणों को भोजन कराया करता था। एक दिन उसकी भाभियों ने कहा कि तुम हारो या जीतो, हमेशा तुम ब्रह्म भोज करवाते हो, इतना धन कहाँ से आएगा, तुम धन की बर्बादी करते हो, पहले तुम खुद कमाओ उसके बाद ये सब करना। इस तरह से लड़ाई झगड़ा करने लगे और भाई और भाभियों ने उसे घर से निकाल दिया। आसलिया घर से निकलने के बाद शहर में चला गया और वहां आस माता की पूजा करने के लिए चौराहे पर एक चबूतरे पर बैठ गया। आस माता की कृपा से सारे शहर में खबर आग की तरह फैल गई कि शहर में एक जुआरी आया है। यह बात सुनकर वहां के राज्य का राजा उस आसलिए के पास आया और जुआ खेलने लगा। आस माता की कृपा से राजा अपना सारा राज्य हार गया। आसलिया उस राज्य का राजा बन गया और वह ठाठ से रहने लगा। दूसरी तरफ उनके भाई और भाभियों के पास अन्न धन की कमी हो गई और जो कुछ भी धन था चोर चुरा कर ले गए। वह अपने परिवार के साथ घर छोड़कर आसलिए को ढूंढने के लिए शहर में आ गए। शहर में पहुंचने पर उन्होंने सुना कि एक आदमी राजा से जुए में सब कुछ जीत गया, तो वो समझ गए कि हो न हो यह हमारा आसलिया ही है और वो उसे देखने के लिए महल में गए। महल में उन्होंने अपने भाई को राजा की गद्दी पर बैठे देखा तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। भाई और भाभियों ने आसलिए से अपनी गलती की क्षमा मांगी और वापस उसे घर चलने को कहने लगे। आसलिया वापस अपने गांव में आया और वहां आकर उसने आस माता का बहुत सुंदर मंदिर बनवाया और सभी से कहा कि सभी को आस माता का व्रत करना चाहिए, पूजन करना चाहिए और आस माता के नाम का ब्रह्म भोज करवाना चाहिए। तो हे आस माता, जैसा आप उस आसलिए के ऊपर टूटे, उसे सारा राज्य और राजा बनाया, वैसा सबको देना। कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। तो आज मैंने आपको आस माता की व्रत विधि और कहानी सुनाई। अगर आपको ये कहानी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल जरूर प्रेस करें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले।